नमस्कार दोस्तों, class 8 Maharashtra state board mathematics chapter number 14 compound interest practice set 14.1। अब इसमें क्वेश्चन नंबर 2 तक क्वेश्चन अभी हो चुके हैं, मेन क्वेश्चन नंबर 2 तक। इसके पहले के वीडियो में आप वो पहले ज़रूर देखें। तो यह वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल जाए। तो क्वेश्चन नंबर 3 क्या है देखिए, to start a business Shalaka has taken a loan of rupees 8,000। एक बिजनेस स्टार्ट करने के लिए शलाका ने 8,000 रुपीज़ का लोन ले लिया at the rate of 10 integer 1/2% per annum, 10.5, 10.5% per annum का rate of interest है, उस हिसाब से 8,000 रुपीज़ लोन के तौर पर ले लिए हैं। After 2 years how much compound interest will she have to pay. 2 साल के बाद शलाका को कितने Compound Interest के रुपीस पे करने होंगे। देखिए, Compound Interest पूछा गया है तो Amount से Principal माइनस करके Compound Interest फाइंड करना पड़ेगा, और टोटल कुल मिला के कितने रुपीस पे करने हैं ये पूछा गया तो Amount फाइंड करनी है। तो इन दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, Amount और Compound Interest में। तो चलिए हम शुरू करते हैं। पहले हमें जो गिवन वैल्यूज हैं क्या क्या दिया गया है वो लिखना है। पी Principal कितने रुपीस का लोन लिया है, 8,000 रुपीज़ का। rate of interest कितना है, 10 इंटीजर 1/2 का। और जो नंबर ऑफ ईयर्स हैं कितने हैं, आफ्टर 2 ईयर्स, 2 साल के बाद नंबर ऑफ ईयर्स 2। अब इन वैल्यूज को लेकर हमें Amount की वैल्यू फाइंड करनी है। तो amount A is equal to P into 1 plus R upon 100 bracket raise to power n। Principal है 8,000 into 1 plus rate of interest 10 integer 1/2। अब 10 इंटीजर 1/2 के लिए हमें क्या करना है देखिए, 10 इंटीजर 1/2 का मतलब 10.5 भी होता है, 10 और आधा। तो ये कैसे आया देखिए, 10 इंटीजर 1/2 का हमें करना है यहाँ पे 10 इंटू 2 20 प्लस 1 21/2। 21 को 2 से डिवाइड करिए, 2 1 ज़ा 2, 2 0 ज़ा 0 पॉइंट 10 2 5 ज़ा 10। तो 10.5 हम यहाँ पे rate of interest लिख सकते हैं, divide by 100 bracket raise to power n, number of years 2। अब 8000 इंटू क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमें एडिशन करना है, तो 100 into 1 100 plus 10.5 into 1 10.5 divide by 100 into 1 100। अब 8000 into 100 plus 110.5 upon 100, तो इसका मतलब 110.5 डिवाइड बाय 100।
अब ब्रैकेट का यहाँ पे स्क्वायर है तो हमें दो बार मल्टीप्लाई करना होगा, तो 110.5 डिवाइड बाय 100 2 टाइम्स। फिर यहाँ पे दो जीरोस दो जीरोस कैंसिल, यहाँ का एक जीरो यहाँ का एक जीरो कैंसिल। अब यहाँ पे इसे 5 से डिवाइड होगा और इसे 2 से, 5 2 ज़ा 10, तो 10 से डिवाइड होता है यहाँ पे, तो इन दोनों को 2 से डिवाइड, 2 5 ज़ा 10, 2 4 ज़ा 8, 5 1 ज़ा 5, 5 2 ज़ा 10, 11 माइनस 10 1, 10 हुआ, 5 2 ज़ा फिर 10, पॉइंट को पॉइंट, 5 1 ज़ा 5। अब मल्टीप्लाई करना है 4 इंटू 22.1 इंटू 110.5, इन सभी का हमें मल्टीप्लिकेशन करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन में हम सबका मल्टीप्लिकेशन करके डायरेक्टली आंसर लिखने के बजाय मल्टीप्लिकेशन करके लिख लेते हैं। तो 22.1 को 4 से मल्टीप्लाई करना है, तो 4 1 ज़ा 4, 4 2 ज़ा 8, 4 2 ज़ा 8, एक डिजिट छोड़कर पॉइंट। फिर 88.4 को 110.5 से मल्टीप्लाई, तो हम उल्टा मल्टीप्लाई करें तो चलेगा। एक मिनट, हम मल्टीप्लाई करते हैं 110.5 को 884 से, तो 4 5 ज़ा 20, बोरो 2, 4 0 ज़ा 0 प्लस 2 2, 4 1 ज़ा 4, 4 1 ज़ा 4, एक जीरो लिखकर फिर 8 से मल्टीप्लाई करना है, तो 8 5 ज़ा 40, बोरो 4, 8 0 ज़ा 0 4, 8 1 ज़ा 8, 8 1 ज़ा 8, फिर दो जीरोज लिखने हैं, फिर 8 से मल्टीप्लाई करना है तो यही आएगा, तो एक जीरो लिखकर हमें दो जीरोस, फिर यहाँ से 0 4 8 8, फिर एडिशन करिए 0 2 8 16, 8 प्लस 8 16 प्लस 1 17, 8 प्लस 1 9, तो आंसर आएगा 976820। हाँ, यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दिया अभी, तो देखिए मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे आ चुका है। तो जो भी यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन आया है वो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ 976820। अब देखिए मल्टीप्लिकेशन में क्या होगा, डेसिमल पॉइंट के बाद यहाँ पे 1 और यहाँ पे 1, दो जीरोस हैं, दो डिजिट हैं, तो दो डिजिट छोड़कर हमें पॉइंट देना होगा। दो डिजिट हम छोड़ के पॉइंट देंगे तो यहाँ पे 9768.2, तो इतना Compound Interest होगा। अब हमें पूछा गया है तो how many rupees How many rupees compound interest, how much compound interest will she have to pay. तो compound interest is equal to amount minus principal. तो Amount कितना होगा? Amount होगा 9768.2 माइनस Principal है 8000 रुपीज़ का, तो 1768.2 रुपीज़ जो है वो Compound Interest के तौर पर वापस करने होंगे, पे करने होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। एक क्वेश्चन था जो हमने इस वीडियो में सॉल्व करना था। अब जो अगला वीडियो होगा उसमें हम Practice set 14.2 सॉल्व करेंगे। तो 14.2 में application of formula of compound interest, compound interest का जो फार्मूला है उसके एप्लीकेशन है, मतलब एप्लीकेशन क्या है कि डेली जो अभी जो क्वेश्चन लिए हैं हमने वैसे ही क्वेश्चन है, उसी हिसाब से हमें वर्ड प्रॉब्लम्स दिए गए हैं। तो जहाँ पे परसेंट के हिसाब से कोई Amount इंक्रीज हो रही है, हर साल 10%, हर साल 10% इंक्रीज होगा, तो हमें Compound Interest फाइंड करना है। मतलब पहले साल 10% इंक्रीज होगा, फिर दूसरे साल जो Amount आएगी फिर उसका 10% इंक्रीज होगा। अगर ऐसे हो रहा है तो Compound Interest का फार्मूला हमें यूज़ करना होता है। और समझो हर साल Principal वही रहेगा, मतलब पहले साल के लिए 10%, दूसरे साल के भी लिए 10%, लेकिन वो पहले की जो Amount थी उसका ही परसेंटेज इंक्रीज हो रहा है, तो वो सिंपल इंटरेस्ट होता है। तो वो तो आपको समझ में आ ही गया हो। तो इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।